शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें तो यही चाहती हो न मेरो अशनी से दूर रहें तो जब तक हम साथ हैं हमारा तलाक मी हो जाता है तो यही खातम हूई अब तुम्हे तब तक मेरे परिवार को पूरी इज़त देनी हूगी तुम्हें जाओ और पहले रसोई की रसम की त्यारी करो जाओ, जाओ क्या वा किरती, क्या शोच चुरू? क्या वा तुम्हें? तुम इतनी परिशान क्यों? परुन जी, हमेना कुछ ठीक नहीं लग रहा जितना हम अपनी भेन को जानते हैं वो इन महिला मुक्ति वाली ओरतों को बुलाकर अभै को कभी खत्रे में नहीं डालेंगी यही सवाल मेरे दिवांग में कबसे आ रहा है? हमें लगता है कि बता नहीं क्यों ऐसा लग रहा है कि उन ओरतों को ना हमने कहीं तो देखा है अब देखना श्रता कैसे यह मिर्जी उड़के तुम्हारी आखों में जाती है खंबंड है ना तुम्हे अपने पनी होने का और मुझे इस बात की मिर्ची लगाने का अब जैसे तुम अपनी पहली रसोर करने आओगी न मैं ये ये तानौन करतूंगी अब फिर सारी मिर्ची दली की तुहारी आखों है और तुम्हारी आखे ऐसे जलिगी जिसे तुम दुबारा मेरे अभे पर अपनी नजर नहीं डाल पाऊंगे. उफ, यह अपने अभे किस था किया? चाहती क्या हो तुम? क्यों सब को परिशान करके रखाया तुमने? क्यों? मैं क्या परिशान कर एपको? तुम नहीं कर रही हो तो और कौन कर रहा है? और धोकी से मुझसे हाधी की, ये जानती हो भी, कि मैं Rohşni से प्यार करता हूं, भिर ये महीला मुक्ती वालो को घर लेयाई तुम, ये जानती हो भी, कि Rohşni को इस घर मैं लेकर राया हूं। अब तुम ये भी जानती हो कि Rohşnhines में एक दुस्रे से प्यार करते हैं। और हजार बर मैं भी आपको कह चुकी हूँ कि मैं आपकी पत्नी हूँ और मैं आपको छोड़ कर कहीं नहीं जाने वाली नहीं छोड़ो कि मैं आपको तुम हजार बर कह लो यही चाकु से मार लो मुझे तुम जबदस्ती मेरा मन नहीं बदात करती हूँ कब भारा मेरे आखो? इराजे तो तुम्हारे यही लग रहे हैं क्या हुआ? लगता है थोड़ी मिर्ची मेरे आखों में चली गई पानी भीखना पड़ेगा आजो क्राउपना निल्हा रहे है क्या है और उख कर दो भीखना प्रश्रीक, तुम्हें आक्यों चुपी हो? अरे बूस अब छोड़ो, पानी तो बहुत चल रहा है मेरी आंकों में, मिर्ची चली गई है अब मैं चुक गई ताकि इसे एसा ना लगे कि मैं इसकी पहली रोसोई खराब कर रही हूँ और यह फिर से मैला मुट्टी और पुलिस को बुला लेगी क्यों? पुलिस को बाहर से बुलाने की क्या जरृत है? जब पुलिस वाले घर में ही है तुम्हें तुसके बारे में अच्छे से पता होगा ना? तुम्हारी सहेली जो बन गई है वो इन दिनों? तुमसे कुछ जरूरी बात करनी है है हमें क्यों? क्या हुआ? तुम ठीक हो ना? हाँ शक्त अक्रबाजी कहा है आँ बाहर आईए क्या हुआ कीर्थी? क्यों इतना चिला रही हो? हम सब है ना यहां पर? हमें बताओ कि क्या बताना है तुम्हें अब कौन सा नया तमाशा करना चाहती हो? तमाशा कौन? और कैसे बनाता है? वो अब हम बताते हैं बुलाइए ना अपनी प्यारी बहुरानी को क्या हुआ कीर्थी? क्या हुआ है? वो अब हम आपको बताएंगे अरे हमें तो हैरानी हो रही है आप जो इतना सच्चाई का साथ देती हैं हमें नहीं पता था कि आप इतने बड़े खेल भी खेल सकती हैं हमें तो यकीन ही नहीं हो रहा आपको पता है? हमें ना परिशानी होती थी आपकी इस महानता आपके इस अच्छाई सीना हमें चिड़ मच्ती थी, कि कहीं आप अपने लिए ही गड़ा ना खोद लें। पर हमें क्या पता था, कि आपके तो इतने अलग-अलग रंग है। क्या बोली जारे है अपनी सगी बहन के बारे में, क्या कर दिया इश्रदा ने, जो उल्टे हाथ से उसका कान पकड़ने पर तुली हो। यह वही महिला मुक्ती वाली औरते हैं न, जो आज सुबह घर पर आकर इतना तमाशा करकी गई। आप बताएंगी या अभी भी चुप रहेंगी। ठीक है, आप मत बताएंगे। हम ही बता देते हैं। यह कोई महिला मुक्ती वाली औरते नहीं हैं। यह सारी औरते इनके क्लाउट किछन में काम करती थी। इन्हों ने उनका इस्तेमाल किया ताकि रोष्णी को घर से बाहर निकाल सके। यह आपके बारे में बोल रही हैं। आप यह भी कर सकती हैं। इतना बड़ा जूट बोला आपने। हाँ। बोला मैने जूट। हाँ। हाँ। हाँ भावी। क्या बात है। हमारी शर्थ्था तो अलागी रचनातमा घुपती टारी है। ठीक है रही। अभी लगता है इसे समझ में हागया है। कि जब की समझ में मुझे रहा है। तो मुझे टेगे करने जाए। इसकी उकसाने पे वो क्लाउट किचन की ओरते मुझे धंकी देखी गई। पता नहीं नजाने कल ये अपने गुंडों को बेज कर मुझे अगवा भी करवा लेगी और मुझे चोट भी पहुंचाएगी। किस्मत से टकराती उलजी लकीरों को सुलज हाती। शद्धा की कहानी देखने के लिए अभी अपने टीवी पर लगाईए शिमारू उमंग।